सो गुड मॉर्निंग आज हम बात करने वाले हैं doctor Akhilesh Das Gupta college of in institute of technology and management. ये कॉलेज जीजीआईपीओ से एफिलेट है और ये New Delhi में है। तो हम आगे बढ़ते हैं। ये कॉलेज की बिल्डिंग कुछ आपकी ऐसे दिखती है। इसका नाम है doctor Akhilesh Das Gupta institute of technology and management Delhi. इसका पुराना नाम था national northern institute of engineering college. ये प्राइवेट इंस्टीट्यूट है, 2003 में बना है, New Delhi में लोकेटेड है। इसके बाद कनेक्टिविटी की बात करें तो ये इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से अट्ठाईस kilometre, new Delhi railway station से 10 kilometre, Anand Vihar terminal railway station से 11 किलोमीटर और निजामुद्दीन से 13.5 किलोमीटर। तो आपको यहाँ पर आने पे कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब यहाँ पे एडमिशन कैसे लें? आपको पचपन परसेंट मार्क्स चाहिए आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ में ट्वेल्थ में, और आपको जेईई मेंस में बैठना जरूरी है और आपके बोर्ड्स में इंग्लिश सब्जेक्ट कंपलसरी होना चाहिए। जो आपको यहाँ पे एडमिशन मिलेगा वो जेईई मेंस के मार्क्स से मिलेगा, पर ये जोसा काउंसलिंग के थ्रू नहीं, जीजीआईपीओ काउंसलिंग के थ्रू मिलेगा, जिसका रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट थर्टी मई थी और थर्टी वन से लेके पाँच जून में इसका फर्स्ट राउंड खत्म भी हो चुका है। ये एफिलिएट है गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी से ये एफिलिएट है। आगे बात करेंगे यहाँ के जो स्टूडेंट इंडिया काफ़ी कम है, तो यहाँ पे ज़्यादा क्राउड नहीं होता है, तो आपको यहाँ पे प्लेसमेंट में ज़्यादा कंपटीशन फेस करना नहीं पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं कट ऑफ की। अगर आप दिल्ली रीजन के हो तो आपका कट ऑफ कुछ ये रहेगा, आप देख सकते हैं, और अगर आप आउटसाइड दिल्ली को तो कट ऑफ ये रहेगा। पर जो जीजीआईपी वाले हैं सिर्फ तीन राउंड तक की कट ऑफ निकालते हैं, लेकिन मैं सही बताऊं तो यहाँ पर आपको अगर आपकी रैंक दो लाख रैंक है तब भी आपको एक कॉलेज मिल जाएगा, क्योंकि तीन राउंड के बाद दो स्पेशल राउंड होते हैं जिसमें रैंक बहुत ज़्यादा गिरती है। इसके बाद हम बढ़ते हैं फीस की, तो फीस आपकी कुछ four lakh seventy five thousand चार साल की पड़ेगी और यहाँ पर कोई भी हॉस्टल की फैसिलिटी नहीं है। आगे बढ़ते हैं प्लेसमेंट के बारे में देखेंगे। पच्चीस लाख हाईएस्ट प्लेसमेंट है, एवरेज इसका फाइव पॉइंट फाइव से छः के लाख के बीच रहता है, तो मैंने इसका एवरेज 5.8 बता दिया है। इसका मीडियम पैकेज चार लाख का रहता है और इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी उतनी नहीं मिलती है। अगर आप सामने से फाइट मारेंगे तो ही इंटर्नशिप मिलेगी, कॉलेज उतना मदद नहीं करता है यहाँ पर इंटर्नशिप दिलवाने में। फाइनल कंक्लूजन आपकी ये बिल्डिंग कुछ ऐसी रहेगी, देख सकते हैं बिल्डिंग का। और अगर हम लास्ट में फाइनल कंक्लूजन की बात करें, अगर आपके रैंक कम है और अगर आपको कंप्यूटर साइंस या आईटी चाहिए तो ये कॉलेज अच्छा रहेगा, पर यहाँ पर कॉलेज आपके ऊपर उतना एफर्ट नहीं डालेगा प्लेसमेंट में, सारा काम आपको ही करना पड़ेगा। अगर आपकी कोडिंग वगैरह अच्छी है, अगर आप मेहनत कर पाते हो तो आपका हो जाएगा। इस कॉलेज के एक फ़ायदा मिलता है जिसका नाम है लोकेशन फैक्टर। देखिए ये कॉलेज दिल्ली में लोकेटेड है। दिल्ली के एक साइड है नोएडा जो कि एक आईटी सेक्टर है, और एक साइड है आपका गुड़गांव या फिर गुरुग्राम। ये दोनों आईटी सेक्टर है, तो ये दोनों के बीच बना है, तो यहाँ पर कंपनीज आती हैं, पर यहाँ पर आपको खुद ही फाइट मारना पड़ेगा। तो दैट्स इट, आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।